Hello friend, my channel city and train knowledge में आपका स्वागत है। आज इंदौर वालों के लिए बहुत खुशखबरी की बात है, क्योंकि इंदौर से अयोध्या के लिए यह पहली ट्रेन चालू करी जा रही है, जो कि इंदौर से अयोध्या यह 10 फरवरी से ट्रेन चालू करी जा रही है। इसको 10 फरवरी से हरी झंडी दिखाई जाएगी इंदौर से अयोध्या के लिए। अब मैं आपको इस ट्रेन की पूरी विस्तृत जानकारी बताता हूँ। यह ट्रेन पहली ट्रेन है जो कि इंदौर से अयोध्या के लिए चलाई जाएगी और यह सप्ताह में एक बार चलेगी बस। यह ट्रेन सप्ताह में एक बार अयोध्या के लिए चलेगी इंदौर से। और दूसरी बात यह है कि जैसे दूसरी जो ट्रेनें हैं, जैसे इंदौर पटना हुई, महाकाल हुई, यह जो ट्रेनें हैं सत्रह घंटे में सफ़र तय करती हैं, पर वहाँ से जो अयोध्या का मंदिर रहता है वह दस पंद्रह किलोमीटर की दूरी पर रहता है, तो जाने में असुविधा होती है, इसलिए यह ट्रेन को डायरेक्ट अयोध्या के लिए चलाया गया है। <coughs> पर यह यह है कि यह ट्रेन अपना जो सफ़र है यह तेईस घंटे में अयोध्या के लिए तय करेगी। यह इंदौर से जो अयोध्या तेईस घंटे में सफ़र तय कर पाएगी। और इसका तेईस घंटे में सफ़र तय करने का कारण यह है कि यह ट्रेन जो है कि रतलाम होते हुए जाएगी। रतलाम होते हुए यह देवास, उज्जैन, नागदा, रतलाम होते हुए या फिर वहाँ से जाएगी। इस कारण से इसको तेईस घंटे लगेंगे। और फिर वहाँ से रतलाम से होते हुए यह बीना, भोपाल, झांसी, कानपुर होते हुए, आगरा, कानपुर होते हुए यह सीधा अयोध्या पहुँचेगी। इस कारण इस ट्रेन को तेईस घंटे का समय लग रहा है, क्योंकि पहले से ही यहाँ पर ट्रेनें चल रही है। जैसे इंदौर पटना है, हफ्ते में दो बार चलती है। महाकाल जो है वह भी हफ्ते में दो बार चलती है। इसलिए यह ट्रेन का रूट जो है रतलाम होकर रखा गया है, क्योंकि इस मार्ग से सभी ट्रेन, बहुत सारी ट्रेनें, इसलिए इसको अलग मार्ग पर रतलाम से होकर इसको चलाया जाएगा। यह रतलाम के रास्ते बीना, झांसी, कानपुर होते हुए अयोध्या पहुंचेगी। तेईस घंटे में यह अपना सफ़र तय कर पाएगी। और इस ट्रेन में जनरल कोच तो नहीं रहेंगे, पर sleeper, second AC, first AC के इसमें कोच अवेलेबल रहेंगे, क्योंकि अभी जनरल डब्बे इसमें अलाउ नहीं करे गए हैं। जैसे पहले जो हमारी महाकाल निकली थी ट्रेन महाकाल सुपरफास्ट तो महाकाल में भी जनरल डब्बे अवेलेबल नहीं करे थे। फिर बाद में धीरे धीरे फिर बाद में उसमें महाकाल में भी जनरल डब्बे लगाना चालू कर दिए थे। अब ऐसा है कि महाकाल में वापस से जनरल डब्बे हटा दिए, ओनली रिजर्वेशन और फ़र्स्ट एसी, सेकेंड एसी और स्लीपर के डब्बे ही अवेलेबल हैं। कि इन ट्रेनों में जनरल डब्बों से ज़्यादा भीड़ भाड़ हो जाती है, इसलिए जनरल डब्बे इनमें अवेलेबल नहीं करे जाते हैं। तो यह इंदौर वासियों के लिए बहुत अच्छी खबर है कि डायरेक्ट ट्रेन चालू हो गई है इंदौर से। तो मैं इनको पहले से ही वो सबको बता देता हूँ कि 10 फरवरी से यह पहली ट्रेन चालू कर रही है रेलवे, और यह सप्ताह में एक बार चलेगी और तेईस घंटे में यह अयोध्या पहुंचेगी रतलाम होते हुए। तो जिन लोगों को भी इसमें सफ़र तय करना है वह अपना टिकट ऑनलाइन द्वारा या तत्काल द्वारा टिकट करवा सकते हैं बुकिंग। और यह अब धीरे धीरे जो कि अयोध्या हमारे भारत का बहुत प्रसिद्ध हिंदू मंदिर है, राम मंदिर, तो यहाँ से सभी के लिए अब धीरे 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 सभी शहरों, जितने भी शहर है सभी के लिए धीरे धीरे जहाँ से ट्रेन अयोध्या के लिए डायरेक्ट नहीं है, श्रद्धालुओं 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 को तकलीफ़ होती है जाने में, तो यह ट्रेन जो है हर जगह सबके लिए डायरेक्ट ट्रेन चालू करी जाएगी। अभी धीरे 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 कुछ शहरों से डायरेक्ट ट्रेन चालू हो रही है। वैसे ही जहाँ जिन शहरों से यह ट्रेन नहीं है उन शहरों से भी यह ट्रेन चालू करी जाएगी। और यह एक सुपर फास्ट ट्रेन है, मेल टाइप की ट्रेन है, जिसमें सफ़र करने में आपको भी आनंद आएगा और इसकी रफ्तार पचपन किलोमीटर प्रति घंटे की है, जो कि यह नाइट में करीब सौ डेढ़ सौ की स्पीड पे भी चलेगी, एक सौ चालीस की स्पीड तक मिनिमम मान के चलो। और आपको मेरा चैनल पसंद आए तो लाइक ज़रूर और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मैं आप, आपके लिए आगे वीडियो बनाता रहूँ। धन्यवाद।